सो गाइस ये हमारे पास में Vivo V40 5G smartphone काफ़ी कमाल के लुक के साथ में इसमें ना अब Special Features मिल जाते हैं। तो इस वीडियो में आपको मैं बहुत सारे फीचर्स बताने वाला हूँ इसी वाले फ़ोन के और आपके लिए हेल्पफुल वीडियो होने वाली है। गाइस यहाँ पर आपको कैमरे में जो Ring Light देखने को मिल रही है, आप इसे भी लगा सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद में आप इस वाले फ़ोन को बहुत आसानी से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम एहसान है, आप देख रहे हैं tech to Ahsan channel. तो गाइस फर्स्ट फीचर्स की बात कर लेते हैं। ये कोई फीचर्स नहीं है, मगर यहाँ पर आप देखेंगे हॉट ऐप और हॉट गेम देखने को मिल रहा है। ये एड्स वगैरह है, आप इन्हें ना डिसेबल कर देना, ये कोई काम के नहीं होते हैं। तो इनको डिसेबल करने के लिए ऐसा प्रेस करके रखना, सेटिंग में जाना और आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन मिल रहा है तो इसे आप बंद कर लेना। ये क्रिएट हॉट ऐप और हॉट गेम वाले ऑप्शन को अब बंद करने के बाद में आप देखेंगे यहाँ से वो हट जाते हैं। अब अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर साइड में आप देखेंगे ये आपको बटन देखने को मिल रही है, आप इनको लेफ्ट राइट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद में यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं सिस्टम नेविगेशन करके। यहाँ पर आप सर्च कर लेना सिस्टम नेविगेशन, तो ऊपर साइड में ये आपको देखने को मिल जाएगा ये सिस्टम नेविगेशन, इसमें क्लिक करिएगा, ऊपर साइड में ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप यहाँ पर आप देखेंगे ये लेफ्ट हो जाएगा, ये राइट हो जाएगा, या फिर आप इसे हाइड करना चाहते हैं तो ये हाइड हो जाएगा। अब हाइड होने के बाद में आप इस तरह से इसे बैक कर सकते हैं। तो ये मेरे को पर्सनली में अच्छा लगता है, तो आप इसे भी ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पर फोन की सेटिंग में जाना है, नीचे आना है थोड़ा सा, आपको यहाँ पर डायनेमिक इफेक्ट मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको एम्बिएंट लाइट वाले ऑप्शन मिलेंगे, इनको आप आना और यहाँ पर चालू कर लेना। जैसे कि आप म्यूजिक वगैरह सुनेंगे तो आपको यहाँ पर म्यूजिक देखने को मिलेगी, देख सकते हैं साइड में ये एज लाइटिंग देखने को मिल जाती है एज एज में। आपकी म्यूजिक चलेगी तो आपको यहाँ पर ये इस तरह से देखने को मिलेगा साइड में। और हाँ, इसी तरह से आपको ना कोई नोटिफिकेशन में सेट करना है, इनकमिंग कॉल आएगी आपकी तो यहाँ पर ये लाइट जलेगी, देख सकते हैं। ये मैं पिंग कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। आपकी कोई इनकमिंग कॉल आएगी तो इस तरह से ये साइड में एजेस वगैरह लाइट जलने वाली है। और हाँ, नोटिफिकेशन आए उसमें आप सेट करना चाहते हैं तो उसमें भी आप सेट कर सकते हैं। अब जैसे कि कोई इन, इनकमिंग कोई नोटिफिकेशन आई आपकी तो इस तरह से ये लाइट जलेगी, देख सकते हैं साइड साइड में। तो ये देखने में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगती है, आप अपने दोस्तों के साथ में इंप्रेशन जमा सकते हैं। ये देखो इस तरह से, तो ये देखने में काफी कमाल की लगती है, तो इसे भी आप ट्राई कर लेना। ये सारा कुछ आपको एम्बिएंट लाइट में मिल जाता है। अब हम एक स्टेप बैक आते हैं डायनेमिक इफेक्ट में, तो आपको और भी फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप आइएगा, फिंगरप्रिंट एनिमेशन मिल जाते हैं इतने सारे, आपको रिकॉग्नाइजेशन मिल जाता है, फिंगरप्रिंट रिकॉग्नाइजेशन मिल जाता है। आपको जो भी चूज करना है वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। यहाँ पर देखो इस तरह से। अब हम एक स्टेप बैक आएंगे तो आपको यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन भी मिल जाते हैं। आपको जो भी चार्जिंग एनिमेशन लगाना है वो सारा कुछ आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। आप यूएसबी इंसर्ट करते हैं केबल वगैरह यहाँ पर नीचे साइड में, तो किस तरह की एनिमेशन आएगी वो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। और आप यहाँ पर बैक आएंगे थोड़ा सा तो आपको यहाँ पर स्क्रीन ऑन ऑफ एनिमेशन मिल जाता है। आपका फोन अभी बंद होगा तो कोई एनिमेशन नहीं आता है और चालू होगा भी तो कोई एनिमेशन नहीं आएगा। मगर आप यहाँ पर इसे अप्लाई कर लेंगे तो अब आपका फ़ोन बंद होगा, देखो एनिमेशन के साथ में और एनिमेशन के साथ में ही ओपन होने वाला है।
इस तरह से ये एनिमेशन आता है। तो आप इसे चालू या बंद कर सकते हैं। ऊपर साइड में आपको एक और ऑप्शन मिल रहा है, ये होम स्क्रीन ट्रांजेक्शन वाला आइकन आप ओपन करते हैं तो किस तरह का एनिमेशन आना चाहिए वो आप यहाँ पर से सेट कर सकते हैं। तो गाइस हम एक स्टेप बैक आ जाते हैं सेटिंग के अंदर में अगले फीचर्स के लिए। तो आप यहाँ पर आइएगा, यहाँ पर लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर पे आना। अब गाइस यहाँ पर आप वॉलपेपर पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखो ये वॉलपेपर मिल रहे हैं और आपको यहाँ पर स्टेटिक वाले मिल जाते हैं, लाइव वॉलपेपर मिल जाते हैं। आपको जो भी रखना है वो रख लेना। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे ये फ्लावर आप जितना स्टेप चलते हैं ना, चार हज़ार का टारगेट है, उतना ही में फिर आप ऐसा ये फ्लावर हमारा खिलता जाता है। जितना ज़्यादा आप चलेंगे उतना ज़्यादा ये फ्लावर खिलने वाला है। तो आप इसे भी ट्राई करके देख लेना, इस तरह से ये एनिमेशन के साथ में आता है। और आपको स्टेटिक वॉलपेपर भी मिल जाते हैं, आपको जो भी लगाना है यहाँ पर से वो आप लगा सकते हैं। इतने सारे आपको वॉलपेपर मिल जाते हैं। और गाइस आपको लाइव वॉलपेपर लगाना है तो यहाँ पर लाइव वॉलपेपर भी मिल जाते हैं, देखो इस तरह से। और मैं आपको एक और बता देता हूँ, ये वाला वॉलपेपर भी आपको जो भी पसंद है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की बात करें तो ऑलवेज पर क्लिक करिएगा, इसे चालू कर लेना। अब ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में बहुत सारे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, देखो स्टाइल वगैरह, आपको जो भी रखना है वो रख लेना। अब आपका फ़ोन बंद रहेगा तो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। तो यहाँ पर ये एक अकेला नहीं, आपको बहुत सारे मिल जाते हैं। डायनेमिक वाले चाहिए तो आपको ये मिल जाएगा, आपको यहाँ पर इतने सारे मिल जाते हैं, आप यहाँ पर से अपनी मर्जी से चूज कर लेना। और हाँ, अपना नाम आप यहाँ पर से चूज करना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं। जैसे कि मेरा नाम एहसान है तो मैं अपना नाम लिख लूंगा यहाँ से। अब आप देखो मैंने यहाँ पर डन कर लिया, अब ऊपर साइड में मेरा नाम यहाँ पर शो करने लगा है। तो आप इस तरह से भी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में दिखाना चाहते हैं तो वो भी अपना नाम दिखाना, दिखा सकते हैं। तो अभी हम बैक आ जाते हैं गाइस, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आप सेट कर लेना। अब यहाँ पर आपको कलर आइकन भी मिल जाते हैं, आई जी यूआई का कलर होता है। ऊपर साइड में भी आपको ब्लू कलर देखने को मिल रहा है, जैसे कि आप ये वाइब्रेशन चालू करेंगे या वाईफाई चालू करेंगे तो ब्लू कलर देखने को मिलेगा। इसी तरह आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं, इसे आप चालू करना है ये वाले फीचर्स को। इसके बाद में आप ग्रीन करना चाहते हैं तो अब देखो आपका जो कलर है वो ग्रीन हो चुका है। आप इस तरह से बहुत सारे कलर को चूज कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूंगा इस यदि आप आइकन में भी कलर यही वाला रखना चाहते हैं तो आप वो भी रख सकते हैं। तो आप अप्लाई टू आइकन कर लेना यहाँ से, तो ये अप्लाई हो जाएगा। अब देखो आपके जो आइकन है वो भी इसी तरह के कलर में आ चुके हैं। ये हमारा ये कलर है तो इसी तरह का मैच कलर में आइकन भी देखने वाले हैं। तो हम एक स्टेप बैक आते हैं गाइस यहाँ से, और यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन भी मिल जाता है। यहाँ पर आना और ये यहाँ पर क्लिक करना। अब देखो यहाँ पर आपको ना कस्टमाइजेशन मिलेंगे, किस तरह का क्लॉक रखना है वो आप स्टाइल चूज कर सकते हैं, इसका पोजीशन आप चेंज कर सकते हैं, किस तरह कहाँ पर रखना है। आप कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो वो कलर आप यहाँ से चूज कर सकते हैं, जो भी कलर रखना है आपको। और इसके बाद में आप यहाँ पर नाम लिखना चाहते हैं अपना तो वो आप नाम लिख सकते हैं। लॉक रहेगा आपका फोन तो आपका नाम यहाँ पर शो करने वाला है। यहाँ पर आपको शॉर्टकट भी मिल जाते हैं गाइस, यहाँ पर आप क्लिक करिएगा और यहाँ पर जैसे कैमरा है, पहले से फ्लैश लाइट रखना चाहते हैं आप, कैलकुलेटर रखना चाहते हैं डायरेक्टली तो वो आप यहाँ पर से सेट कर सकते हैं। अभी हम बैक आ जाते हैं और यहाँ पर आपको एक Special Features मिल रहा है लॉक स्क्रीन सेटिंग में, ये वाला open control centre from the lock, ये आपके में चालू रहता है। अब चालू रहेगा तो ये क्या काम करेगा मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपका फोन ये लॉक स्क्रीन में है और यहाँ पर देखो ये कंट्रोल पैनल हमारा निकल जाता है, फिर यहाँ से कोई हॉटस्पॉट वगैरह आपका कनेक्ट कर सकता है। तो इसे ना आप बंद कर लेना, आपका फोन लॉक रहेगा तो ये कंट्रोल पैनल नहीं निकलेगा। तो इसे बंद करने के लिए ये वाले फीचर्स को बंद कर लेना। अब आपने इसे बंद कर लिया ना तो आपका फोन लॉक रहेगा, लॉक स्क्रीन में रहेगा, तो यहाँ से कंट्रोल पैनल नहीं निकलेगा। देख सकते हैं इस तरह से ये कंट्रोल पैनल नहीं निकल रहा है। और आपको यहाँ पर ये नोटिफिकेशन भी नहीं दिखाना है तो वो भी आप बंद कर सकते हैं, जो कि मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। गाइस लॉक स्क्रीन में नोटिफिकेशन हाइड करने के लिए यहाँ पर नीचे आना है और नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन मिलेगा, ये देख सकते हैं, इसमें क्लिक करना। और थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर ये लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद में डू नॉट शो कर लेना। अब आप देखेंगे आपकी लॉक स्क्रीन पूरी क्लियर क्लीन रहने वाली है, यहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह शो नहीं करने वाला है। और यहाँ पर गाइस एक और ऑप्शन मिल रहा है नोटिफिकेशन हिस्ट्री, इसे आप चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में क्या होगा, आपने यहाँ पर कोई नोटिफिकेशन आई और इस तरह से हाइड कर दिया तो वो नोटिफिकेशन आपकी ना यहाँ पर नोटिफिकेशन हिस्ट्री में शो करने लगेगी। देख सकते हैं इतनी नोटिफिकेशन आपने यहाँ से स्वाइप करके रखा है, मतलब 24 आवर्स के अंदर में जो भी नोटिफिकेशन आती है वो यहाँ पर मिल जाती है। अब इसका फायदा यहाँ पर है, जैसे कि Whatsapp में आपको किसी ने मैसेज किया आपके दोस्त ने और फिर थोड़ी देर के बाद में डिलीट एवरीवन कर दिया और आपने सीन नहीं कर पाया था, तो वो वाली नोटिफिकेशन डिलीट एवरीवन वाली Whatsapp की वो भी आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन के अंदर में मिल जाएगी। 24 आवर्स के अंदर में सारी नोटिफिकेशन स्टोर रहती हैं। तो ये वाला फीचर्स भी अच्छा है, इसे भी आप ट्राई करके देख सकते हैं। तो इस वाले फीचर्स के लिए वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। और हाँ, हमारे चैनल के 100 के सब्सक्राइबर बहुत जल्दी होने वाले हैं, तो उनको जल्दी से कंप्लीट कराओ। इस वाली वीडियो को अपने दोस्त के साथ में भी शेयर जरूर से कर देना। नेक्स्ट गाइस आपको यहाँ पर फिर से फोन की सेटिंग में जाना है। नेक्स्ट फीचर्स के लिए यहाँ पर आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी वाला ऑप्शन मिलेगा, इसमें आप क्लिक करिएगा। और यहाँ आने के बाद में आपको ना स्मार्ट मोशन वाला ऑप्शन मिलेगा, इसमें क्लिक करना। और ऊपर साइड में ये स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ वाले फीचर्स मिलते हैं, तो यहाँ पर आना आप। और सबसे ऊपर साइड में आपको ना राइज टू बैक वाला ऑप्शन मिलेगा, इसे चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में देखो आपका फोन बंद है और आप रखा है कहीं पर और आप इस तरह से ऐसा करेंगे तो आपका जो फोन है ना ऑटोमेटिकली चालू हो जाएगा। आपको पावर बटन प्रेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको ऐसा करना है और ये ऑटोमेटिकली आपका फोन चालू हो जाता है इस वाले ऑप्शन की मदद से। और यहाँ पर आपको डुअल टैप टू बैक वाला ऑप्शन मिल रहा है, इसे चालू करना। और यहाँ पर ये dual tap to turn off वाला ऑप्शन मिल रहा है, इन दोनों को चालू कर लेना। अब इन दोनों को चालू करने के बाद में आप होम स्क्रीन में हैं और आप यहाँ पर डबल टैप करेंगे तो आपका फोन बंद हो जाएगा, आप डबल टैप करेंगे तो आपका फोन चालू हो जाएगा। आपको पावर बटन प्रेस करने की जरूरत भी नहीं पड़ने वाली है। तो इस वाले ऑप्शन को भी चालू आप कर सकते हैं, ये दोनों ऑप्शन को। सो गाइस यहाँ पर एक स्टेप बैक आना है आपको और यहाँ पर आपको स्मार्ट कॉलिंग वाला ऑप्शन मिल जाता है, इसमें क्लिक करना और आपको यहाँ पर ये सबसे ऊपर वाले ऑप्शन मिलेगा, इसे चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में देखो आपने यहाँ पर डायलर ओपन किया और यहाँ से कोई कॉन्टैक्ट चूज कर लेना। अब चूज करने के बाद में आप अपने फोन को डायरेक्टली ऐसे कान के पास में लेके जाएंगे तो आपकी कॉलिंग ऑटोमेटिकली लग जाएगी। आपको यहाँ पर कोई टच करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, बस आपको कोई कॉन्टैक्ट ओपन कर लेना है। यहाँ से मेरे पास में कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं है यहाँ पर अभी, तो इस वाले ऑप्शन को चालू कर लेना। यहाँ पर नीचे साइड में आपको स्मार्ट आंसर वाला ऑप्शन मिलेगा, इसे भी चालू कर लेना।
अब इसे चालू करने के बाद में जैसे कोई इनकमिंग कॉल आती है आपकी, आपके दोस्त की, और आपको ना ऐसा टच नहीं करना है, पिकअप नहीं करना है, डायरेक्टली आपने जेब से निकाला फोन को और कान के पास में लेके चले जाएंगे तो आपका फोन ऑटोमेटिकली पिकअप हो जाएगा। आपको ऐसा पिकअप करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो ये वाले फीचर्स को आप चालू कर लीजिएगा। अब इसके नीचे में आपको और भी ऑप्शन मिल रहे हैं गाइस, स्मार्ट म्यूट वाला, इसे भी आप चालू कर लेना। अब स्मार्ट में क्या काम करेगा ये, जैसे कि आपकी कोई इनकमिंग कॉल आ रही है और आपका फोन बंद है और आपने देखा कि आपको फोन पिकअप नहीं करना है, तो ऐसा आप ढक देंगे तो आपका जो फोन है म्यूट हो जाएगा, जो आपकी रिंगटोन बज रही थी वो नहीं बजने वाली है। इसी तरह आपको यहाँ पर flip to mute incoming call वाला भी ऑप्शन मिल जाता है, इसे भी चालू कर लेना। अब आपकी कोई इनकमिंग कॉल आती है और आपने कॉल देखा और आपको पिकअप नहीं करना है, तो आपके फोन को ऐसा लेना है और ऐसा ऐसा पलट देना है आपको। इससे क्या होगा, आपका जो फोन है ना म्यूट हो जाएगा। तो ये स्मार्ट कॉलिंग वाले फीचर्स हैं गाइस, इनको भी आप एक एक करके ट्राई करके देख सकते हैं। तो हम एक स्टेप बैक आ जाते हैं अभी ये स्मार्ट मोशन में, और यहाँ पर आपको मिलेगा shake to turn on the flash light वाला ऑप्शन, इसे चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में आप होम स्क्रीन में हैं और आप इस तरह से ऐसे हिलाएंगे तो जो आपकी फ्लैश लाइट है ना वो जल जाती है, देख सकते हैं। तो गाइस एक स्टेप और बैक आएंगे आप नेक्स्ट फीचर्स के लिए, शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी में यहाँ पर सेटिंग में आना और ये शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी वाला ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिलता है गाइस, जैसे कि इजी टच वाला। अब इसे आप चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में इसे कस्टम कर सकते हैं, जैसे कि मैं ये एस्ट्रोनॉट को लगा लेता हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा एस्ट्रोनॉट है वो आ चुका है। इतने सारे आपको फीचर्स मिल जाते हैं, आप इसे कहीं पर भी रख सकते हैं, इसे हाइड भी कर सकते हैं। इसकी स्क्रीन वगैरह आप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप कर पाएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। तो हम इसे बैक कर देते हैं। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर face beauty for video call मिल जाता है। यदि आप वीडियो कॉल में ज़्यादा बात करते हैं किसी से तो आपको यहाँ पर इसे चालू कर लेना है। अब आप Whatsapp में, इंस्टाग्राम में कहीं पर भी बात करेंगे तो वीडियो कॉल के अंदर में फेस ब्यूटी मोड इनेबल हो जाएगा, फिर आपका जो चेहरा है ऐसा ब्यूटीफुल देखने वाला है, तो आप इसे भी इनेबल करके देख सकते हैं। तो हम एक स्टेप बैक आएंगे नेक्स्ट फीचर्स के लिए। नया फीचर्स है ये वाला डायनेमिक लाइट वाला। अब ये देखो, ये आपके में बंद रहेगा तो चालू कर लेना, फ्लैश लाइट भी जलेगी तो आपको पता चल जाएगा कि किसी की कॉल आ रही है करके। तो यहाँ से आप पर्टिकुलर किसी की नंबर भी सेट कर सकते हैं कि उस नंबर पे बस वो लाइट जलेगी तो आपको पता चल जाएगा। अब एक स्टेप बैक आएंगे तो आपको थोड़ा सा और बैक आना है, तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो ये काफी कमाल का है, नोटिफिकेशन लाइट की तरह आप यूज कर सकते हैं। तो ये वाला फीचर्स अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। नेक्स्ट अब गाइस आपको एक एप्लीकेशन ओपन करना है और ओपन करते ही आपको यहाँ थ्री फिंगर से ऐसा करना है और दूसरा एप्लीकेशन आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। अब देखेंगे आपका यूट्यूब यहाँ पर चालू हो चुका है और आप तीसरा एप्लीकेशन भी ओपन करना चाहते हैं तो वो भी हो जाएगा। यहाँ पर देखो ये हमारा कैलकुलेटर भी ओपन हो चुका है। आप इसे छोटा बड़ा करना चाहते हैं तो ये भी हो जाएगा। आप इसे छोटा करके साइड में भी रख सकते हैं। आप तीन तीन एप्लीकेशन आप एक टाइम में ही चला सकते हैं, ये देखो इस तरह से। तो ये मल्टीटास्किंग।
के लिए अच्छा फीचर्स है, आप इसे भी यूज कर सकते हैं। अब गाइस नेक्स्ट फीचर्स की बात कर लेते हैं। आपको यहाँ पर कंट्रोल पैनल निकालना है इस तरह से और आपको एक ऑप्शन मिलेगा ये स्मार्ट मिररिंग वाला। इससे ना आप अपने फोन की डिस्प्ले को टीवी में कनेक्ट कर सकते हैं और मूवी वगैरह आप देख सकते हैं। यहाँ पर वाईफाई कनेक्ट करना और यहाँ पर एक बार बस सेट कर लेना टीवी को, उसके बाद में आप अपने फोन का डिस्प्ले मूवी वगैरह वो उसमें मिरर कर सकते हैं। नेक्स्ट गाइस अब आपको ना किसी एप्लीकेशन को हाइड करना है, लॉक करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पर आई मेजर पे जाना है और यहाँ पर ये यूटिलिटी टूल मिल जाता है, इसमें आप क्लिक करिएगा और ऊपर साइड में आपको ये वाला ऑप्शन मिलेगा ऐप इंक्रिप्शन वाला। इसमें आप पासवर्ड डाल लेना फर्स्ट टाइम में आपको जो भी सेट करना है। इसके बाद में फिर ये पासवर्ड सेट हो जाता है, एक बार बस डालना पड़ेगा आपको। फिर यहाँ पर आपको ये ऐप हाइडिंग वाला ऑप्शन मिल जाता है। देखो मैंने कुछ एप्लीकेशन हाइड करके रखा है, यहाँ से ये देख सकते हैं आप। तो आप कोई भी एप्लीकेशन हाइड कर सकते हैं, बट यहाँ पर आपको ना ये वाला ऑप्शन चालू कर लेना है, ये ऊपर साइड में ये ऑप्शन मिलेगा, इन दोनों ऑप्शन को चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में देखो आपने ये गैलरी ओपन कर लिया, ये हाइड करके रखा है। अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर वो वाली एप्लीकेशन नहीं देखेंगे जो आपने हाइड करके रखा है। उनको देखने के लिए आपको इस तरह से ऐसा करना है दो फिंगर से, तो आपको फिर यहाँ पर पासवर्ड या फिंगरप्रिंट आपका लगाना है, तब जाके वो वाले जो एप्लीकेशन है ना वो देखने को मिल जाएंगे। ये देख सकते हैं गैलरी आपकी यहाँ पर से ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से ये ओपन हो चुकी है। और गाइस इसी तरह आप यहाँ पर ऐप इंक्रिप्शन कर सकते हैं, मतलब कि किसी एप्लीकेशन में लॉक लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। आ, फिर वो एप्लीकेशन में आप फिंगरप्रिंट या पासवर्ड डालेंगे तब जाके ओपन होने वाला है। बट यहाँ पर ये ऐप लॉक टाइम है, तो आप इसे एक मिनट है ये, तो आप इसे बीच वाले में सेट कर लेना। इसके बाद में किसी भी एप्लीकेशन को आप ओपन करेंगे तो पहले पासवर्ड लगेगा, फिर वो ओपन होने वाला है। अब अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं गाइस। तो आपको यहाँ पर अपनी जो एल्बम है, गैलरी है, उसे ओपन करना है और यहाँ से आपकी कोई पर्सनल फोटो वीडियो है उसे हाइड करना है तो वो भी आप हाइड कर सकते हैं। जैसे कि हमारी ये वाली वीडियो है, इसे अब मुझे हाइड करना है तो वो भी आप कर पाएंगे। यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना और यहाँ पर ये हाइड वाला ऑप्शन मिल जाता है, ये हाइड हो चुकी है। अब ये वाली हाइड वाली वीडियो ना यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी, आपको देखना है तो आप यहाँ पर एल्बम पे आना और एल्बम पे आने के बाद में यहाँ पर ये थ्री डॉट पर क्लिक करना और ये हाइड वाला ऑप्शन मिल जाता है, हाइड फोटो, इसमें आप क्लिक करना तो जो भी आपने हाइड करके रखा है वो वाली फोटो यहाँ पर शो करने लगेंगे। जैसे कि अभी हमने इसे हाइड किया था तो वो वाली यहाँ पर आ चुकी है। गाइस इस वाले फोन में आपको एआई वाले भी फीचर्स मिल जाते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पर गैलरी ओपन करना है। गाइस किसी फोटो में आपको बैकग्राउंड को इरेज करना है, एआई इरेजर आपको यहाँ पर मिल जाता है। जैसे कि आपको यहाँ पर एडिट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको एआई इरेजर मिल जाएगा, इसमें क्लिक करना और यहाँ पर आपको ये कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं एआई, एआई इरेजर वाले, बट इसके लिए आपको इंटरनेट कनेक्ट करना पड़ेगा पहले। फिर इसके बाद में आप ऐसा गोला लगा के उसे हाइड कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं अपना सब्जेक्ट वगैरह। गाइस यहाँ पर आपको कैमरे में जो Ring Light देखने को मिल रही है आप इसे भी लगा सकते हैं। जैसे कि आप देखेंगे ये जो कैमरे में आपको Ring Light देखने को मिल रही है आप इसे भी लगा पाएंगे। तो इसे लगाने के लिए ना गाइस आपको एक एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में आप यहाँ पर क्रोम ब्राउजर पे जाना और रिंग रिंग एप्लीकेशन सर्च कर लेना और डाउनलोड कर लेना। और इसके बाद में फिर ये वाला एप्लीकेशन ओपन कर लेना। इसका नाम आप देख सकते हैं रिंग रिंग ऐप, ऐप करके, और आप ये पहले बंद रहेगा और इसे फिर चालू कर लेना। अब इसे सब एडजस्ट करने के बाद में लेफ्ट राइट करने के बाद में यहाँ पर आना और इसका कलर वगैरह भी आप चेंज करना चाहते हैं वो कर लेना जैसे। और फिर इसके बाद में आप कहीं भी जाके देखते हैं तो ये आपको कैमरे में Ring Light देखने को मिल जाती है, तो आप इसे भी अप्लाई कर सकते हैं कुछ इस तरह से। तो गाइस ये थे कुछ इसके Special Features. आपको I hope की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि हमारे हंड्रेड के सब्सक्राइबर होने वाले हैं गाइस। और इस वाली वीडियो को अपने दोस्त के साथ में जरूर से शेयर कर देना। और इसी वाले फोन के कैमरे में ना बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, पोर्ट्रेट वाले, एआई वाले, जाइज लेंस वाले, तो वो वाली आपको वीडियो देखना है तो वो वाली वीडियो आपको यहाँ पर एंड स्क्रीन में मिल जाएगी, तो ये वाली वीडियो क्लिक करके ज़रूर से देखना। Thanks for watching this video.